तो रेल इंडिया यूट्यूब चैनल पर एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। और आज का RNA शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो को एंड तक देखने के बाद अगर आपको वीडियो अच्छी लगे और इन्फॉर्मेटिव लगे तो इसको लाइक और शेयर भी कर सकते हैं। godda वासियों के साथ क्या धोखा हुआ है, इस वीडियो को देखने के लिए लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जाकर आप देख सकते हैं। ये RNA का वीडियो एक है। और अब चलिए आज का RNA का स्टार्ट करते हैं। godda वासियों के लिए एक अच्छी खबर है। अब यहाँ से godda से जो है इलेक्ट्रिक ट्रेनों का परिचालन संभव हो गया है, क्योंकि यहाँ से इलेक्ट्रिफिकेशन का काम कराया जा रहा है और आने वाले दिनों में godda से भी चलने वाली ट्रेनों में इलेक्ट्रिक इंजन के साथ परिचालन कराया जाएगा, क्योंकि godda हसडिया रेल सेक्शन में जो इलेक्ट्रिफिकेशन का काम है वो अपने लास्ट फेज़ में पहुँच गया है और जल्द ही यहाँ से भी इलेक्ट्रिक ट्रेनों को हरी झंडी मिल जाएगी, जिसके बाद यहाँ से इलेक्ट्रिक इंजन से सभी ट्रेनों का परिचालन कराया जा सकता है। लेकिन इससे फ़ायदा आम जनता को कम होगा, आ, रेलवे को ज़्यादा होने वाला है, ये भी आपको अब बताएंगे आगे वीडियो में। लेकिन आपके सामने कुछ तस्वीरें हैं जहाँ पे आप देख सकते हैं कि किस तरह इलेक्ट्रिफिकेशन का काम अपने लास्ट फेज़ में पहुँच चुका है और अब godda godda रेलखंड पर जो है इलेक्ट्रिक ट्रेनें चलाई जाएंगी जल्दी। आप ये सामने आपके वीडियो जिसमें पोल्स लग चुके हैं, वायर लग चुके हैं और उसके बाद अब इस रेलखंड पर जो है वो इंस्पेक्शन कराया जाएगा। उससे पहले इसका सारा ट्रायल लिया जाएगा। इंस्पेक्शन होने के बाद जब यहाँ से अप्रूवल मिल जाएगा सी आर एस इंस्पेक्शन के बाद, तो यहाँ से ट्रेनें चलाई जा सकती हैं। इलेक्ट्रिक इंजन से ट्रेनों का परिचालन कराया जा सकता है। अब आपको बताते हैं, फ़िलहाल आम जनता को इसका फ़ायदा सीधे तौर पर नहीं होने वाला है, क्योंकि इस रेलखंड पर जो स्पीड है वो अभी उतनी ही रहेंगी। इस वजह से टाइम टेबल में कोई बड़ा बदलाव नहीं होगा। इस रेलखंड चलने वाली Godda New Delhi Humsafar express, Godda Ranchi via Bhagalpur tri weekly express और हाल ही में एक्सटेंड हुई godda Dumka इंटरसिटी एक्सप्रेस का परिचालन इलेक्ट्रिक इंजन से कराया जा सकता है। अभी फ़िलहाल जो godda नई दिल्ली Humsafar एक्सप्रेस है ये Bhagalpur तक इलेक्ट्रिक लोको के साथ चलती है और उसके बाद Bhagalpur से godda तक डीजल लोको के साथ इसका परिचालन होता है। इसी तरह godda Bhagalpur godda रांची एक्सप्रेस जो वाया Bhagalpur होकर चलते हैं उसका भी लोको इलेक्ट्रिक लोको के साथ Bhagalpur तक परिचालन होता है, Bhagalpur से रांची तक, और वहीं Bhagalpur से godda अप डाउन डायरेक्शन में डीजल लोको के साथ परिचालन कराया जा सक कराया जाता है, क्योंकि इस सेक्शन पे इलेक्ट्रिफिकेशन का काम नहीं हुआ था। लेकिन अब कुछ ही दिन पहले Bhagalpur हसडिया दुमका इलेक्ट्रिफिकेशन का काम पूरा हो गया है, वहाँ पे सी आर एस अप्रूवल भी मिल गया है और अभी इस सेक्शन पर भी जो godda हसडिया सेक्शन है उस पर भी लास्ट फेज़ में है और जिसके सी आर एस इंस्पेक्शन होने के बाद अप्रूवल मिल जाएगा तो डायरेक्ट जो है godda से इलेक्ट्रिक इंजन का पर, इलेक्ट्रिक इंजन के साथ ट्रेनों का परिचालन होगा, जिससे डीजल पर हो रहे खर्च में कमी आएगी और जो रेल रेलवे का है वो नुकसान भी कम होगा। लेकिन अब इससे डायरेक्ट फ़ायदा आम जनता को कम होगा, तो जब तक इस रेल सेक्शन की स्पीड नहीं बढ़ाई जाएगी तब तक इससे आम जनता को कोई बड़ा फ़ायदा नहीं होगा। खैर, लेकिन ये जो इलेक्ट्रिफिकेशन का काम है वो इस रूट के लिए फ़ायदेमंद साबित हो सकते हैं, क्योंकि आने वाले दिनों में यहाँ से नई ट्रेनों की राह आसान हो जाएगी। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताइए और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Thank you.